सात जन्मों की बद्दुआ और टोक तुरंत मिटेगी इस उपाय से। ये ऐसा चमत्कारी उपाय है जिसने भी किया है उसको ज़बरदस्त फ़ायदा हुआ है। आज आप भी ये उपाय करके अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। कोई भी अभिकर्म आप अभिचार कर्म आप पर किया गया है या आप पर बद्दुआ डाली गई है, मूठ डाली गई है, कृत्या डाली गई है, जादू टोना किया गया है, उन सब का से आपको छुटकारा मिल जाएगा। ये ज़बरदस्त प्रभाव है और हर कर्म को नष्ट कर देता है, हर नेगेटिव इफेक्ट को नष्ट कर देता है, हर मैली विद्या को आपके जीवन से दूर मिटा देता है। तो आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। वीडियो पूरा देखना और औरों के साथ भी शेयर करना, क्योंकि औरों का भला भी हो सके, जिससे आपको उनकी दुआ लग सके। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। हम हैं एस्ट्रोलॉजर और वास्तु कंसल्टेंट dr uma Shree. 25 साल का हमें एक्सपीरियंस है। आप हमसे परामर्श लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दी हुई होती है, उसके थ्रू आप संपर्क कर सकते हैं। तो आज की जानकारी अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करें। आइए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। ये निवृत्ति अगर आप आज यानी रविवार के दिन करते हैं तो बहुत प्रभावशाली होती है, या मंगलवार के दिन करें, इसको इसको करने मात्र से आपको लाभ होगा। हम एक मंत्र आपको बता रहे हैं, उसको पढ़ने के साथ कोई क्रिया करनी है और वो क्या क्रिया है अभी आपको बताते हैं, लेकिन मंत्र सुन लीजिए पहले। ओम आहुता मंदर रश्म यजा ज्वलम जम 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 ओम गाही गाही गाही। ये एक प्रकार का शाबर मंत्र है और शाबर मंत्र की लैंग्वेज थोड़ी डिफरेंट टाइप की होती है, लेकिन प्रभावशाली बहुत होते हैं। और ये रविवार के दिन करें या आज के दिन कर सकते हैं, किसी भी रविवार को कर सकते हैं या मंगलवार के दिन करते हैं, क्योंकि बद्दुआ संबंधी निवारण अगर आप रविवार रविवार या मंगलवार को करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। कोई टोक लगी है सात पीढ़ियों पर, आपको निवारण तुरंत मिल जाएगा और आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। तो ये मंत्र आपको पढ़ना है, दोबारा बोल देते हैं। ओम आहुता मंदरश्म यजा ज्वल्यम जम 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 ओम गाही गाही गाही। जो यजा ज्वलम है उसमें यह है, जा है, आधा जय है, फिर वह है, आधा ल है और यह है और ऊपर बिंदी है। तो आपको इस तरह से इसका उच्चारण करना है। ये प्रक्रिया आपको रविवार को करनी है, ये मंत्र आपको रविवार को करना है या मंगलवार को करना है। इस मंत्र को 108 बार पढ़ना है और एकांत स्थान में शुद्ध होके ये प्रक्रिया करनी है। लोबान की आहुति देनी है और 108 बार ये मंत्र पढ़कर हवन करना है। हवन करना पॉसिबल ना हो तो 108 बार जाप कर लीजिए मंत्र का।
वैसे हवन करेंगे तो अधिक इफ़ेक्टिव होगा। हवन करने से ये मंत्र सिद्ध हो जाता है। वैसे शाबर मंत्र को सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती है, साबर मंत्र स्वयं सिद्ध होते हैं, तो आपको सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको क्या करना है, ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा। उसके बाद जिस व्यक्ति पे अभिचार हुआ है, जादू टोना हुआ हुआ है, बद्दुआ लगी है या मूठ चली है, कृत्या चली है और वो परेशान है, तो उसको बिठाकर सामने बिठाएं और धतूरे के बीजों से हवन करें और 7 बार आहुति दें धतूरे के बीजों से। हवन कुंड का धुआं जिस व्यक्ति को बद्दुआ लगी है उस पर निरंतर पड़ता रहे, ऐसी व्यवस्था करनी है। और प्रतिदिन 7 या 11 बार धतूरे के बीजों की आहुति दीजिए। ये वैसे तो एक दिन में ही इफ़ेक्टिव हो जाती है, कई लोगों को तो एक घंटे में ही इफ़ेक्टिव हो जाती है। अधिक अधिक से अधिक आपको 7 दिन तक ये क्रिया करनी है, सारे उपद्रव समाप्त हो जाएंगे। बुद्धि की भ्रष्टता, अस्वाभाविक अस्वाभाविक चेष्टाएं तुरंत मिट जाते हैं, क्योंकि अभिचार क्रिया कई तरह से की जाती हैं, बद्दुआ कई तरह से की जाती है। बद्दुआ मन से निकलती है, हृदय से निकलती है, जिसका जी आपकी वजह से दुख गया हो। ऐसा हर बार संभव नहीं है, लेकिन कई बार ऐसी बद्दुआ लग जाती है। कई लोगों की काली जुबान भी होती है, काली जुबान वाले भी कुछ उल्टा सीधा आपके लिए बोल देते हैं तो बद्दुआ लग जाती है, टोक भी लग जाती है। खाने पीने की चीज़ों पे टोक लग जाती है। आपको जो चीज़ पहले खाना बहुत पसंद था, बाद में आपको नफ़रत हो जाती है उससे, ये भी एक प्रकार की टोक होती है। इन सभी का निवारण होता है। अगर आप नहाने के पानी में बाल्टी, नहाने के पानी में नमक डालकर स्नान करते हैं तो आपको इससे भी फ़ायदा होता है, लेकिन छोटी प्रक्रिया है। अधिक से अधिक ये प्रक्रिया आपको करनी है, इससे आपको सभी प्रकार की तांत्रिक वस्तुओं से छुटकारा मिल जाएगा। और किसी ने, किसी के आप घर गए हैं, उसने कोई नेगेटिव मंत्र फूंक कर आपको पानी पिला दिया है, इससे भी रिजल्ट आते हैं नेगेटिव आपको। और पहनने के कपड़े, अगर आप किसी और के कपड़े पहनने लग गए हैं तो भी आपको प्रक्रिया नेगेटिव मिल सकती है, मैली विद्या आप पर हावी हावी हो सकती है। तो इनसे सावधान रहें। इसीलिए हम कहते हैं किसी के कपड़े आपको नहीं पहनने चाहिए और किसी रिश्तेदार का या अपने के भी कपड़े नहीं पहनने चाहिए, अपने खुद के कपड़े ही पहनने चाहिए। हालांकि आपका जो अपना होता है वो आपके ऊपर मैली विद्या नहीं कर सकता, लेकिन अपने कपड़े ही आपको पहनने चाहिए जिससे कोई totka आपके ऊपर ना हावी हो जाए। तो आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य बताना। Thank you so much.